ପୁରୀ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ବାଇଲ ନେଇ ହୋଇଥିବା ନୋଟିସକୁ ପ୍ରତ୍ୟାହାର ପରେ କେନ୍ଦ୍ର ସଂସ୍କୃତି ଓ ପର୍ଯ୍ୟଟନ ମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରହ୍ଲାଦ ସିଂ ପଟେଲଙ୍କୁ ଭେଟିଛନ୍ତି ବିଜେପି ଟିମ୍। ପୁରୀରୁ ଆସିଥିବା ସେବାୟତ, କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ, ପୁରୀ ଏବଂ ବ୍ରହ୍ମଗିରି ବିଧାୟକ, ବିଜେପିର ଜାତୀୟ ମୁଖପାତ୍ର ସମ୍ବିତ ପାତ୍ର ପ୍ରମୁଖ ସଂସ୍କୃତି ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଇଛନ୍ତି। ପୁରୀ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ହୋଇଥିବା ପବ୍ଲିକ ନୋଟିସ୍ ପ୍ରତ୍ୟାହାର ନେଇ କେନ୍ଦ୍ର ସଂସ୍କୃତି ମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଏହି ନୋଟିସକୁ ପ୍ରତ୍ୟାହାର କରାଯାଇଛି। ଦେଶର ସବୁ ମନ୍ଦିରର ରକ୍ଷଣାବେକ୍ଷଣ ନେଇ ବାଇଲ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛି। ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରି ଏହା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯାଉଛି। ପୁରୀରେ ଏହା କେବଳ ଏକ ପବ୍ଲିକ ନୋଟିସ୍ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏହାକୁ ନେଇ ଏକ ଭ୍ରମ ସୃଷ୍ଟି କରିଥିଲେ। ସେଠାରେ ଶହେ ମିଟର ଅଞ୍ଚଳରେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଲୋକଙ୍କୁ ବିସ୍ଥାପିତ କରିଛନ୍ତି। ଆମେ କେବେ ବି ବିକାଶରେ ବାଧା ଦେଇନାହୁଁ। ସେଠାରେ ଲୋକଙ୍କୁ ସରକାର ଯାହା ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଥିଲେ ପାଳନ କରନ୍ତୁ। ଏହାସହ କେନ୍ଦ୍ର ସଂସ୍କୃତି ମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି, ଲିଙ୍ଗରାଜ ମନ୍ଦିରକୁ ନେଇ ଅନୁଧ୍ୟାନ କରାଯାଉଛି, ଆମେ ଆଲୋଚନା କରି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେବୁ।
पहले माननीय पेट्रोलियम मंत्री जी ने मुझे टेलीफोन पर मध्य प्रदेश में सूचना दी थी पुरी के एक पब्लिक नोटिस के बारे में। तभी मैंने इस बात को ट्वीट कर दिया था कि उड़िया भाषा में ही कोई कार्यवाही होगी और ये हेरिटेज बायलाज की इनिशियल जो चर्चा होती है वो थी। लेकिन जब मुझे जानकारी आई कि वास्तव में वहाँ पर राज्य सरकार की तरफ से एक बड़ा भ्रम पैदा किया गया है, दो बातों को मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि मंदिर प्रांगण के चारों तरफ जो जगह खाली कराई गई वो राज्य सरकार ने कराई है, उसमें एएसआई या भारत सरकार का कोई लेना देना नहीं है। पूरे हिंदुस्तान में जो एएसआई का हमारा एक्ट है उसमें 100 मीटर, 200 मीटर और 300 मीटर की परिधि होती है, लेकिन उड़ीसा के पुरी मंदिर एक लिविंग मॉन्यूमेंट है जो आज से नहीं है, पहले से ही है। तो मैं भारत सरकार का संस्कृति मंत्री होने के नाते यह कहता हूँ, वो लिविंग मॉन्यूमेंट था, लिविंग मॉन्यूमेंट है और लिविंग मॉन्यूमेंट रहेगा। हेरिटेज बायलाज बनेगा तो वो सबके मिलजुल कर बनता है, सरकार अपनी तरफ से कोई फैसला लादती नहीं है। और मुझे लगता है कि राज्य सरकार के जो अधिकारी होंगे उनको ये बात बड़ी आसानी से समझ में आती होगी, उन्हें इस बात का स्पष्टीकरण देना चाहिए।